हेलो एब्रिवन मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम दोग देखने वाले हैं कि गिटहब क्या होता है और गिटहब प्रोजेक्ट को या फाइल्स को कैसे हम अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर सकते हैं एक्स्टर्ट कर सकते हैं और उस प्रोजेक्ट को फिर किसी भी आई डी में जैसे विज्वल स्टूडियो कोड में कैसे ओपन कर सकते हैं तो हम इस बात पर अगे स्टाट करें कि या होता है उससे पहले आप गिटहुब की वेब साइंट और वहा पर अपना अकाउंट कर लो account कैसे create करोगे आप search करोगे google पे github तो जो पहला ही link आएगा मैं आपको यहाँ पे search करके दिखा देता हूँ github यह normal आप google पे भी लिखके search करोगे तो open हो जाएगा यह आपने search किया यह पहला ही जो आया github.com इसको open कर लो हमारा github का website open हो जाएगा अब इस पे यहाँ पे आपको दो बटन दिख रहा है sign in sign up तो sign up पे click करो और sign up पे click करने के बाद फिर आपसे आपका email मांगेगा नाम पूछेगा जो जो detail मांगेगा देखो यहाँ पे welcome to github let's begin the adventure enter your email तो अपना यहाँ पे mail enter करोगे जो भी आपका mail है ठीक है जैसे मेरा है rajiv.ranjan तो आपका जो भी mail है उसको enter करो फिर name enter करो number enter करो जो भी detail पूछ रहा है सबको enter करो submit करते जाओ यहाँ पे continue continue करते जाओ last में submit होगा आपका account create हो जाएगा right create होने के बाद sign in button पे click करना और जो email डाला होगा यहाँ पे email डालना और password डालना sign in पे click कर देना sign in हो जाओगे sign in होने के बाद कुछ इस तरीके का तुमरा account open हो जाएगा जैसे अब ही देखो है मेरा already बना हुआ account है open है और profile देखना हो तो यहाँ से हम your profile हो सकता है first time account open करो तो diet profile पो open हो यह सारे मेरे repository है सो अब बात करते हैं कि github है क्या किस लिए use होता है जल्दी में इसको बहुत short में cover करने वाला हूँ बहुत जड़ा time नहीं दूंगा इस पे so github basically repository एक आप बोल सकते हैं central place है server पे जहाँ पे सब लोग अपने data रख सकते हैं जैसे एक friend है आपका c ठीक है तीनों को एक ही project पर काम करना है कोई एक website है वैब project है जिस पे आप तीनों को काम करना है right. तो तीनों कैसे काम करोगे जो website होगा। पूरा data होगा उसको कहां रखोगे a के computer पर रखोगब या b के computer निया c के computer पर कोग्गे अगर A के computer पे रखोगे तो A जो भी changes करेगा, B को कैसे पता चलेगा और B के computer पे रखोगो तो C को कैसे पता चलेगा अब ज़रूरीत नहीं कि तीनों लोग एक साथ बैठ के काम कर रहे हो हो सकता है, तीनों लोग अलग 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 नेश में हो आपका project कहां पे रहेगा server पे और server से आप internet से सारे के सारे team members connect हो जाएंगे और आपका web page कहां पे है server पे project और अब तीनों लोग access कर सकते हैं A B B access कर सकता है B B access कर सकता है C B access कर सकता है अगर ए project में कुछ भी changes करेगा तो change करने के बाद उसको push कर देगा जो हमारा main project जहां रखा हुआ है वहाँ पे तो वहाँ पे changes आ जाएंगे और जैसे ही यहाँ पे change होगा कि A ने कुछ notification message चला जाएगा कि A changes हुआ है उसी तरह अगर B कोई changes करेगा तो C और A को पता चल जाएगा So I hope clear हो गया होगा कि हमारा github क्या है एक centralized system में repository है जहां पे हम अपने project को किसी भी तरह का project वेb project ही नहीं even आप तींचा लोग मिलके कोई story लिख रहे हो उसको भी रख सकते हो किसी भी तरीके का project हो उसको आप server पर रख सकते हो और फिर कई सारे अलग अलग लोग server से connect करके single time में data को access कर सकते हैं राइट कई सारे लोग connect करके access कर सकते हैं अगर कोई भी एक changes करेगा इस project में तो इस सब को पता चल जाएगा right so I hope clear हो गया होगा github क्या होता है अब देखते हैं कि github से किसी भी project को अब see github पे बहुत सारे open source project है किसी ने अपना website बनाया जैसे अपना portfolio बनाया या कोई e-commerce के लिए website बनाया flipkart या amazon जैसा और उसने पूरा का पूरा github पे रख दिया code right तो बहुत आसानी से उस project क github से download कर सकते हो उसमें changes कर सकते हो उसको अपना बना सकते हो से code को देख के सीख सकते हो तो यह कैसे करेंगे तो डाउनलोड कैसे करेंगे, अब इस प्रोजेक्ट में बहुत चोटा प्रोजेक्ट है, सिर्फ दो फाइल है, readme और index.html, तो इस प्रोजेक्ट को कॉपी करने का दो तरीका है, एक तरीका है कि आप ए sttp से क्लोन कर लो, अपने visual studio code में, या किसी भी और IDE से, जिसको मैं अल download हो गया, zero to hero, अब इसको हम open कर लेते हैं, downloads folder में, okay, so show in folder, चलो मैं direct open कर दिया, तुम downloads में जाके, देख सकते हो, वहाँ पे show करेगा, इसी नाम से, हमारा file open हो गया, अब इसको extract करना, extract कहा करेंगे, अगर तुम सीधे download folder में जा रहे हो, तो जाके zero to hero पर right click करना, extract का option आ जाएगा, window use करते हो, तो win करके एक program होता है, जिसके through कर सकते हो, अलरड़ी यह window में होगा, so extract में click करते हैं, अब location choose करना है, कि हमें कहा करना है, मैं desktop क कर देता हूँ, so चलते हैं, अब desktop पे, इसको close कर देते हैं, और desktop पे चलते हैं, देखते हैं कि क्या desktop पे हमारी file आ चुकी है, so show desktop, हमें सारे बाकी सारे files को minimize कर लेते हैं, अलरड़ी मेरे computer में बहुत सारे file open है, so यहाँ से हमारा, यह रहा desktop, और desktop पे देखो zero to a रहा, हमारा open हो चुका है अगर देखो सेम दोनों फाइल है index और readme अब इसको अगर इस पे कुछ हमें काम करना है तो इसको किसी भी IDE में open करना होगा तो कैसे open करेंगे right click करो open with other application और विजुल स्टुडियो कोड option में आ गया नहीं दिया है तो view all application में करो same window में भी ऐसे होता है open with करके right click करोगे window में तो open with का option आएगा वहाँ से जाके कर सकते हो और फिर इसको select कर लो यह visual studio code में open हो जाएगा so just hardly कुछ second लएगा मेरा system थोड़ा सा slow हो गया है क्योंकि बहुत सारे files open है इसमें right so यह हमारा file open हो रहा है और अगर इस तरीके से जैसे मैंने बताया मानलो window use कर रहो ऐसे open नहीं हो रहा है तो दूसरा तरीका क्या है file पे जाओ यहाँ पे visual studio code open करने के बाद open folder पे click करो open folder पे click करोगे तो folder के option आजाएगे desktop पे जाओ और यह 0 to hero javascript यह वाला है इसको select करो और okay पे click कर दो तब भी open हो जाएगा तो यह हमारा visual studio code में open हो चुका है यह देख रहो readme.md और दूसरा हमारा index.stml इस सेम फाइल को इसी तरीके से हम javascript series में आने वाले हैं so thank you for watching this video I hope समझ में आ गया होगा github क्या होता है और github के files को हम कैसे download कर सकते हैं computer में so channel को subscribe करो and video को like करो and अपने friends के साथ share करो thank you